चलिए हम पढ़ने वाले हैं indian polity के अंतर्गत संविधान की उद्देशिका एवं जो संविधान है उसकी विशेषता है, फीचर्स देखेंगे, साथ में हम प्रियम्बल के बारे में देखेंगे, क्या होती है प्रियम्बल, उसका क्या महत्व है और कौन-कौन से उसमें तत्व शामिल है, साथ में जो संविधान है उसकी क्या-क्या विशेषता है कंप्लीट रूप से जो यहाँ पे हम ओवरव्यू देखेंगे और इससे बनने वाले जो क्वेश्चन है जो कि एग्जाम में आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे उनको हम यहाँ पे देखने वाले हैं। तो जैसे यहाँ बात करें हम उद्देश्य की, उसके पहले हम देख लेते हैं जैसे जिन मूल्यों ने जो है स्वतंत्रता संग्राम की जो प्रेरणा है उसको दी है, उसे दिशा निर्देश दिए हैं तथा जो इस क्रम में जांच परख लिए गए हैं वे ही भारतीय लोकतंत्र का आधार बने हैं और भारतीय जो संविधान है उसकी प्रस्तावना में इन्हें शामिल किया गया है, जो कि हम अभी देखने वाले हैं। भारतीय संविधान की सारी जो धारा है इन्हीं के अनुरूप बनी है। संविधान की शुरुआत जो बुनियादी मूल्य है उसकी एक छोटी सी उद्देशिका के साथ ही होती है, मतलब जिसे हम जो प्रस्तावना है या फिर उसको प्रियम्बल बोलते हैं। इसे संविधान की प्रस्तावना या उद्देशिका कहते हैं। अमेरिका संविधान की प्रस्तावना से लेकर जो समकालीन विश्व है उसके अधिकांश देश अपने संविधान की शुरुआत एक प्रस्तावना के साथ ही करते हैं। तो हम बात कर लेते हैं प्रस्तावना की। तो आप देखिए इस प्रस्तावना को आप जस की तस अगर याद कर लेते तो आपको मेंस में भी काम आने वाली है और यहाँ पे प्री में भी आपको जो एग्ज़ाम में है कोई भी आ, मतलब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन वाले जो भी एग्ज़ाम रहते हैं उसमें आपको ये चीज़ें देखने को मिलेगी। तो आप देखिए यहाँ पे, हाँ, हम बात करें यहाँ पे देखिए प्रस्तावना या उद्देशिका इसको बोलते हैं, तो इसमें लिखा क्या है, हम भारत के लोग। देखिए यहाँ तत्व देखिए आप, मतलब हम देखिए पहला जो है भारत के लोग, फिर उसके बाद संपूर्ण भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक आर्थिक राजनीतिक न्याय है। देखिए तीन तरीके के विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता, मतलब स्वतंत्रता किस किस प्रकार की होनी चाहिए, प्रतिष्ठा, अवसर की समता, ठीक है। तो ये दोनों देखिए सम, समानता का अधिकार के अंतर्गत आएगी। इसको प्राप्त कराने के लिए तथा उन सब में व्यक्ति की गरिमा और राष्ट्र की एकता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली जो बंधुता है उसको बढ़ाने के लिए दृढ़ संकल्प दृढ़ संकल्प होकर अपनी इस संविधान सभा में आज तारीख 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को मिति माघ सी शुक्ल सप्तमी संवत 2006 विक्रमी को एतद द्वारा इस संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित करते हैं। तो ये कंप्लीट रूप से जो संविधान की प्रस्तावना है, उद्देशिका है, तो ये एक संविधान का जिस्ट हम बोल सकते हैं या फिर जो कंप्लीट रूप से जो सारांश है इसको हम प्रस्तावना बोलेंगे, जिसमें देखिए इसी से रिलेटेड, इसी को अगर एक्सपेंड कर दिया जाए तो कंप्लीट रूप से हमको संविधान देखने को मिलेगा। तो इसी के बारे में हम यहाँ कंप्लीट रूप से जानने वाले हैं और विशेषताओं के बारे में जानेंगे हम संविधान की। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं संविधान की जो उद्देशिका है उसके उद्देश्य और उसके महत्व के बारे में जान लेते हैं। तो उद्देश्य और महत्व को लेकर अनेक जो इम्पोर्टेंट पर्सन हैं उन्होंने अलग-अलग अपनी संज्ञा दी है। तो भारतीय संविधान के प्रारंभ में रखी गई जो उद्देशिका है उसका संविधान के निर्माण में महत्वपूर्ण स्थान है। उद्देशिका में निहित आधारभूत दर्शन तथा राजनीतिक जो धार्मिक एवं नैतिक मूल्य है उसका उल्लेख संविधान के आधार स्तंभ के रूप में किया जाता है। उद्देशिका में जनता की जो भावनाएं हैं तथा आकांक्षाएं सूक्ष्म रूप से सम्मिलित की गई है। भारत के जो प्रधानमंत्री, प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू, इन्होंने उद्देशिका को संविधान की आत्मा कहा है। संविधान निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले जो संविधान सभा के सदस्य जिनका नाम था अल्लादी अल्लादी कृष्ण आई स्वामी अय्यर, इनके अनुसार संविधान की प्रस्तावना हमारे दीर्घकालिक सपनों का विचार है और प्रस्तावना का उद्देश्य संविधान के प्राधिकार के स्रोतों को स्पष्ट करना है कि संविधान के प्राधिकार का मूल स्रोत भारत के लोगों अर्थात भारत की जनता में निहित है। तो ये सारी चीज़ हमको देखने मिलती है इसके अंतर्गत। इसके बाद इसकी शब्दावली देख लेते हैं। शब्दावली हमको देखने को मिलती है। देखिए शब्दावली यहाँ पे हम देख सकते हैं कौन कौन सी है। पहला तो हमने देखे थे हम भारत के लोग। हम भारत के लोग मतलब जो बेस है, बेस है जनता है, मतलब भारत की जनता है। तो उद्देशिका का आरंभ हम भारत के लोग शब्द से होता है। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ यह है कि संविधान का मूल स्रोत भारत की जनता है। तो ये हम देख सकते हैं। और वही समस्त शक्तियों का केंद्र बिंदु है और प्रस्तावना भारतवर्ष के लोगों को एक संप्रभु शक्ति के रूप में घोषित करती है। हमारे राष्ट्रीय आंदोलन के नेताओं ने भारतीय जनता की जो संप्रभुता है उस पर बल दिया जाता है, बल दिया था। दूसरी चीज़ हमको देखने मिलती है संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, यानी कि भारत अपने आप में एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न है, वो किसी और के अधिकार क्षेत्र के अंतर्गत दबा नहीं है किसी अन्य कंट्री के। यानी कि संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न राष्ट्र होगा और इससे यह स्पष्ट होगा कि भारत अपने आंतरिक एवं बाहर जो मामले हैं उसमें किसी भी विदेशी सत्ता या फिर शक्ति के अधीन नहीं है। वह अपने किसी भी आंतरिक एवं बाहर नीति निर्धारित करने के लिए किसी भी राष्ट्र से मित्रता करने अथवा ना करने के लिए पूर्णतः स्वतंत्र है। ठीक है, और ये इसकी जो है प्रभुता भारत की जनता में निहित है। नेक्स्ट जो मिलता है देखने को समाजवादी। समाजवादी का मतलब क्या होता है? जो संविधान है, संविधान के उद्देशिका में ये शब्द आपको देखने मिलेगा। बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था। बयालीसवें संविधान संशोधन जो हुआ था वो हमको देखने मिलता है उन्नीस सौ छिहत्तर में। उन्नीस सौ छिहत्तर में ही हुआ था संशोधन। और इसके तहत जो लोकतांत्रिक समाजवाद है उसको यहाँ पे देखिए नेहरू जी की अवधारणा पर आधारित है और इसको बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था। इसके बाद देखने को मिलता है पंथ निरपेक्ष। तो पंथ निरपेक्ष की अगर बात करें तो संविधान किसी विशेष धर्म को यहाँ पे जो है महत्व नहीं देगा और ये भी जोड़ा गया था बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत। तो भारत एक पंथ निरपेक्ष राज्य है। इसका अर्थ यह है कि भारत किसी धर्म विशेष को राज्य धर्म के रूप में मान्यता प्रदान नहीं करता है। ये सारी चीज़ हमको देखने को मिलती है।
लोकतांत्रिक, हाँ, तो लोकतांत्रिक मतलब होता है जनता का पावर यहाँ पे नहीं, जनता से जो है गवर्नमेंट बनती है। तो इससे क्या तात्पर्य है कि लोगों का तंत्र अर्थात जनता का शासन। अब्राहम लिंकन के अनुसार लोकतांत्रिक जो शासन है जनता का शासन के लिए, जनता के लिए, जनता के द्वारा स्थापित जो शासन है उसको लोकतांत्रिक व्यवस्था बोलते हैं। और भारत प्रतिनिधि लोकतंत्र की जो व्यवस्था है उसका पालन करता है, जिसके अंतर्गत भारत में जनता अपने द्वारा निर्वाचित प्रतिनिधियों के माध्यम से शासन चलाती है। नेक्स्ट देखने को मिलता है गणराज्य। तो भारत एक जो है गणराज्य है। इसका तात्पर्य क्या है कि भारत में जो राष्ट्र अध्यक्ष होगा, प्रधानमंत्री होगा, राष्ट्रपति होगा, उसको चुनाव निर्वाचन द्वारा एक निश्चित समय अवधि के लिए होता है, ना कि वंशानुगत होता है। जैसे कि ब्रिटेन में आप देखें तो राजा या रानी जो है वंशानुगत बनते चले जाते हैं वहाँ पर क्राउन। गणराज्य के सभी नागरिक समान हैं, अतः किसी भी लोक पद हेतु वह निर्वाचित हो सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक न्याय। तो यहाँ पे हमको न्याय तीन प्रकार के देखने को मिलते हैं। संविधान के उद्देशिका में भारतीय राज्यों को कल्याणकारी प्रकृति का राज्य बताया गया है। भारतीय राज्य अपने नागरिकों को राजनीतिक न्याय के साथ साथ सामाजिक एवं आर्थिक न्याय की जो प्राप्ति है उसको सुनिश्चित करता है। तो ये सारे शब्द हम देख लेते हैं उद्देशिका के अंतर्गत और इनके बारे में हमने जान लिया बेसिक रूप से।
यदि आप MPPSC और MP Police की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy लेकर आया आपके लिए फ्री टेस्ट सीरीज। ये फ्री टेस्ट सीरीज में आपको क्या मिलेगा, चैंपियनशिप टेस्ट सीरीज यहाँ पे चल रही है MPPSC प्रीलिम्स 2020 के लिए, और इसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। विभिन्न तारीखों पे यहाँ पे ये टेस्ट सीरीज होगी और यहाँ पे टॉप थ्री रैंकर्स को मिलेगा एक मंथ का फ्री सब्सक्रिप्शन Unacademy की तरफ से। और साथ ही साथ यदि आप MP Police और MP SI की तैयारी कर रहे हैं तो सेम यही प्रोसेस होगी और टॉप थ्री रैंकर्स को यहाँ पे मिलेगा एक महीने का फ्री सब्सक्रिप्शन Unacademy की तरफ से। विभिन्न तारीखों में यहाँ पे ये टेस्ट सीरीज चलने वाली है। और साथ ही साथ यदि आप प्लस फीचर्स की तरफ जाते हैं Unacademy के प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं फ्री और प्लस प्लस वाले प्लान में क्या डिफरेंस है। यहाँ पे फ्री वाले फ्री वाले प्लान में यहाँ पे सिलेबस है वो लिमिटेड है, लिमिटेड प्रैक्टिस प्रैक्टिस टेस्ट यहाँ पे चलेंगे, लिमिटेड PDF नोट्स है और यहाँ पे डाउट क्लियरिंग सेशन यहाँ पे टॉप एजुकेटर्स के द्वारा वो यहाँ पे रहेंगे पूरे लिमिटेड। और यदि आप प्लस सब्सक्रिप्शन इसमें लेंगे तो यहाँ पे ये सारे हो जाएंगे अनलिमिटेड। कोर्स यहाँ पे चल रहा है Unacademy के। और यहाँ पे अचीवर्स बैच है हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए MPPSC prelims 2020 sprint course through MCQ, और यहाँ पे 18 फरवरी से ये शुरू हो चुका है। फाउंडेशन बैच है इंग्लिश मीडियम के विद्यार्थियों के लिए और यहाँ पे 18 फरवरी से ये भी स्टार्ट हो चुका है। साथ ही साथ लक्ष्य MPPSC 2022 है, यहाँ पे foundation course for MPPSC prelims and mains दोनों के लिए है, हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए 19 फरवरी से ये स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे आपको मौका मिलेगा इंडिया के बेस्ट एजुकेटर से इंटरेक्ट करने का। और एक मास से ये जो अकाउंट स्लैब है दस परसेंट से पाँच परसेंट होने वाली है, तो एक मास से पहले आप अपना सब्सक्रिप्शन सुनिश्चित कर लें और सब्सक्रिप्शन लेते टाइम यहाँ पे सरकार टेन प्रोमो कोड जरूर डालें। सरकार टेन प्रोमो कोड डालने के बाद यहाँ पे दस परसेंट तक का आप डिस्काउंट यहाँ पे ले सकते हैं। तो देर किस बात की, लेट्स क्रैक इट.
अब हम बात कर लेते हैं संविधान की विशेषता यानी कि फीचर्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. तो भारतीय संविधान की अनेक विशेषताएं हैं, हम देख सकते हैं जो कि हम देखने वाले हैं, जिस कारण विश्व के अन्य संविधान से इसे पृथक पहचान दिलाती है। तो चलिए यहाँ पे हम एक एक बात कर लेते हैं। तो सबसे पहला हमको देखने को मिलता है लिखित एवं विस्तृत। तो पहली चीज़ तो आपको लिखित देखने को मिलेगा और दूसरी चीज़ बड़ा। तो विश्व का किसी भी संविधान से अगर तुलना की जाए तो सबसे बड़ा ये देखने को मिलता है, जिसके अंतर्गत हमको तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद देखने को मिलते हैं। मूल रूप से अभी भी मूल रूप से तीन सौ पंचानवे ही देखने को मिलते हैं, परंतु संशोधन के पश्चात उसके बाद में क्या जुड़ जाता है, जैसे कि जो आ, मतलब अनुच्छेद है, अनुच्छेद इक्यावन है, तो इक्यावन के बाद में जब संशोधन हुआ तो इक्यावन ए या इक्यावन का उसको बना दिया गया। तो जो ए बी सी वाले हैं उसको मिलाकर अगर देखें तो चार सौ पैंसठ के आसपास लगभग हमको देखने को मिलते हैं। तो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, आठ अनुसूची पूर्व में देखने को मिलती थी, परंतु अभी वर्तमान में बारह है, क्योंकि नौ दस ग्यारह बारह ये चार अनुसूची बाद में ऐड कर दी गई। बाईस भाग थे, कुछ हटाए गए कुछ मिलाए गए, जो भी है उसके बाद अभी भी हमको बाईस भाग यहाँ देखने को मिलते हैं, परंतु ए बी सी उसके बाद में अगर जोड़ दिया जाए तो पच्चीस ये देखने को मिलते हैं। तो इस प्रकार से अगर देखें तो काफ़ी विस्तृत और लिखित ये हमको देखने को मिलता है। इसके बाद नेक्स्ट जो है विभिन्न स्रोतों, आपको पता है साठ देशों के संविधान का अवलोकन किया गया था, उसमें से जो भी इम्पोर्टेंट लगा उसको निचोड़ निकाल कर जो है जो संवैधानिक उपबंध है वो हमारे संविधान में मिला लिया गया। और ख़ास करके अगर देखें तो भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस की बात करें तो इसका बहुत सारा जो मटेरियल है हमारे संविधान में देखने को मिलता है, तो इसलिए विभिन्न स्रोतों से मिलकर बना है। नेक्स्ट जो है संसदीय शासन प्रणाली देखने को मिलती है। संसदीय शासन प्रणाली दो यहाँ देख सकते हैं, मतलब संघात्मक संविधान है, उसके अंतर्गत दो प्रकार की शासन प्रणाली होती है, एक तो होती है अध्यक्ष अध्यक्षात्मक शासन प्रणाली और दूसरी होती है संसदीय शासन प्रणाली। तो अध्यक्षात्मक की अगर बात करें, अध्यक्ष वाली जो प्रणाली है उस शासन प्रणाली में राष्ट्रपति राष्ट्रपति जो होते हैं कार्यपालिका का वास्तविक प्रधान होता है, जैसे कि अमेरिका की बात करें। दूसरा संसदीय शासन प्रणाली में राष्ट्रपति अप्रत्यक्ष रूप से, मतलब यहाँ पे इंग्लैंड की बात करें तो ये दोनों का मिला जुला रूप जो है हमारे यहाँ पे लाया गया है। मतलब यहाँ पे हमारे यहाँ मेन जो कार्यकारी होता है वो प्रधानमंत्री होता है, ठीक है, और वंशानुगत न होकर वो लोकतांत्रिक व्यवस्था यानी कि चुनाव के द्वारा वहाँ पे बनाया जाता है। नेक्स्ट होता है मूल अधिकार। तो मूल अधिकार की अगर बात करें तो संविधान का जो है मैग्ना कार्टा इसको बोला जाता है, भाग तीन में मूल अधिकार आपको देखने मिलेंगे। टोटल मिलाकर छः, पहला सात हुआ करते थे, परंतु संविधान संशोधन हुआ चवालीसवें नंबर का उन्नीस सौ अठहत्तर में, तो जो आ, मूल अधिकार के अंतर्गत संपत्ति का अधिकार उसको तीन सौ आ में पहुंचा दिया गया है, उसको कानूनी अधिकार प्रदान कर दिया गया है, और ये बारह से पैंतीस तक आपको देखने को मिलते हैं। उसके बाद राज्य के नीति निर्देशक तत्व जिसे डीपीएसपी बोलते हैं, डीपीएसपी यानी कि directive principle of state policy, ये भाग चार में देखने को मिलते हैं और ये छत्तीस से लेकर इक्यावन तक देखने को मिलते हैं यहाँ पे जो नीति निर्देशक तत्व है डीपीएसपी की बात करें तो, और ये आयरलैंड से लिए गए थे। मूल अधिकार आपको देखने मिलेगा अमेरिका से लिए गए थे। चलिए नेक्स्ट जो होता है हमारा एक है एकीकृत एवं स्वतंत्र न्यायपालिका का अगर बात करें तो भारत का संविधान एक ऐसी न्यायपालिका की स्थापना करता है जो अपने आप में एकीकृत है, यानी कि नीचे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से लेकर या सबसे निचले लेवल पर अगर देखें कोर्ट तो ऊपर ऊपर तक जाएं सुप्रीम कोर्ट तक, तो सभी एकीकृत रूप से इंटीग्रेटेड रूप से जुड़ी हुई, यानी कि सुप्रीम कोर्ट में जो रूल्स और लॉ चल रहा है वही नीचे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में चलेंगे, तो सभी एक दूसरे से जुड़ी हुई, यानी कि डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जो मामला सॉल्व नहीं हो पा रहा वो आगे जाएगा हाई कोर्ट में सॉल्व होगा। हाई कोर्ट में अगर सॉल्व नहीं हुआ तो वो आगे जाएगा, कहाँ सॉल्व होगा, वो होगा सुप्रीम कोर्ट में। तो इस प्रकार अगर देखें तो कंप्लीट रूप से जो न्यायपालिका है वो एक दूसरे से जुड़ी हुई है। और दूसरी चीज़, ये स्वतंत्र है। स्वतंत्र मतलब इसके कार्य में कोई भी दखलंदाजी नहीं देगा, तो ये चीज़ हमको देखने को नहीं मिलती है। उसके बाद संसद एवं न्यायिक सर्वोच्चता का समन्वय, तो देखिए संसद अपनी जगह सर्वोच्च है और न्यायिक न्यायिक व्यवस्था है जो अपनी जगह सर्वोच्च है। जैसे कि कुछ कानून में गड़बड़ नजर आता है, संसद उसको संशोधन कर सकती है, और अगर संशोधन करने के पश्चात कुछ गड़बड़ है उसका जो है रिव्यू करके, ठीक है, रिव्यू करने के बाद जो सुप्रीम कोर्ट है उसको कैंसिल कर सकता है। तो ये अपने आप में सभी दोनों हैं, अपने अपने क्षेत्र में यहाँ पे सर्वोच्च है, ठीक है। तो संसद की सर्वोच्च भी, सर्वोच्चता भी देखने को मिलती है और न्यायिक सर्वोच्चता भी। संसद की सर्वोच्चता जो है वो हमको कहाँ से मिली है, इंग्लैंड से, और न्यायिक सर्वोच्चता हमको मिली है अमेरिका से। दोनों का मिला जुला रूप हमके हमारे यहाँ देखने को मिलता है संविधान में। कठोर भी है और नरम भी है। कठोर का मतलब होता है जब हमको संविधान करना हो, संविधान संशोधन करना होता है तो कुछ ऐसे प्रावधान है जहाँ पे आपको दो बटे तीन यानी कि टू बाय थर्ड मेजोरिटी के साथ यहाँ बहुमत होना चाहिए, और दूसरी चीज़ स्टेट की जो है मंजूरी होना चाहिए, स्टेट की लेजिस्लेटिव की। पर कुछ प्रावधान ऐसे भी हैं जहाँ पर 51% यानी कि साधारण बहुमत से यहाँ पे आसानी से जो है संविधान संशोधन कर लिए जाते हैं। तो दोनों ही चीज़ हमारे संविधान में देखने को मिलती है, कठोर और नरम, यानी कि नम्यता और अनम्यता का समन्वय यहाँ पे देखने को मिलता है, लचीला और कठोर, ठीक है। फिर देखने को मिलता है एकल नागरिकता। एकल नागरिकता का मतलब होता है भारत में ट्वेंटी एट जो है हमारे स्टेट है और नौ यहाँ पे स्टेट जो यूनियन टेरिटरी देखने को मिलती है, यानी कि यूटी देखने को मिलती है। टोटल यहाँ मिला है तो किसी भी यूनियन टेरिटरी और किसी भी राज्य में पैदा हुआ व्यक्ति ओनली एक ही, यानी कि भारत की नागरिकता ही उसको प्राप्त होगी, ना कि किसी अन्य स्टेट की होगी। जैसे कि अमेरिका में देखें तो सेंटर की नागरिकता अलग होती है और स्टेट की नागरिकता अलग होती है, परंतु भारत में सिर्फ एक ही नागरिकता होगी, वो भी होगी भारत की नागरिकता, ठीक है। फिर वयस्क मताधिकार की बात करें तो अठारह साल का हुआ कोई भी व्यक्ति जो कि मतलब बिना किसी धर्म, जाति, लिंग और अन्य किसी भेदभाव के आधार पर वो है मताधिकार दे सकता है, लोकतंत्र में अपनी जो है भूमिका निभा सकता है। तो यहाँ हमको देखने को मिलता है। चलिए, पहले थी 21 साल और फिर बाद में 18 साल, तो कौन सा संविधान संशोधन हुआ था, किस ईयर में हुआ था, तब जाकर वयस्क मताधिकार की जो उम्र है वो 18 साल कर दी गई। तो आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। फिर होता है मूल कर्तव्य, नागरिकों के मूल कर्तव्य ये संविधान में मूल रूप से नहीं थे, परंतु बयालीसवां संविधान संशोधन संशोधन हुआ था स्वर्ण सिंह समिति की सिफारिश पर। ये जो है टोटल मिलाकर 1976 में 10 यहाँ पे मूल कर्तव्य को जोड़ा गया। छियासीवां संविधान संशोधन हुआ तो उसमें एक और जोड़ा गया, ठीक है, तो टोटल मिलाकर 11 हो गए। और इसको देखने को मिलता है हमको भाग 4 का में देखने को मिलता है और इक्यावन का अनुच्छेद में ये कंप्लीट रूप से 11 देखने को मिलते हैं, ठीक है। फिर संविधान की सर्वोच्चता, यानी कि किसी भी प्रकार की कोई भी जो व्यवस्था है उसके सबसे ऊपर हमको संविधान की संविधानी सर्वोच्च नजर आता है, ठीक है। मतलब सरकार के सभी अंग, कार्यपालिका, विधायिका एवं न्यायपालिका को संविधान से ही शक्तियाँ प्राप्त होती है। ब्रिटेन में संसद की सर्वोच्चता स्थापित की गई, जबकि अमेरिका संविधान में न्यायपालिका सर्वोच्च है। तो यहाँ पे हमारे यहाँ संविधान की सर्वोच्चता देखने को मिलती है।
तो ये देखिए संविधान की जो विशेषता है वो हमको यहाँ पे देखने को मिली। फिर हम बात कर लेते हैं संविधान के जो स्रोत है, कौन कौन सी चीज़ें कहाँ से ली गई। जैसे कि ब्रिटेन से अगर बात करें तो ब्रिटेन से हमको देखने मिलता है विधि का शासन लिया गया, संसदीय शासन, एकल नागरिकता, विधि निर्माण प्रक्रिया। अमेरिका की बात करें सबसे ज़्यादा देखिए देखने को मिलता है। प्रस्तावना ली गई है, मौलिक अधिकार, स्वतंत्र न्यायपालिका, न्यायिक पुनरीक्षण यानी कि न्यायिक जो समीक्षा है वो हमको देखने को मिलती है, जुडिशल रिव्यू, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की पदमुक्ति, राष्ट्रपति कार्यपालिका का प्रमुख और उपराष्ट्रपति उच्च सदन का पदेन अधिकारी। ये इतनी चीज़ें हमको जो है अमेरिका से मिली है, ठीक है, मिली मतलब यहाँ से ये व्यवस्था को लाया गया है। पूर्व सोवियत संघ जो रूस के नाम से जाना जाता है, तो मौलिक कर्तव्य यहाँ से लिया गया है, ठीक है, और प्रस्तावना में न्यायिक आदर्श यहाँ लिया गया है। आयरलैंड की बात करें तो सबसे पहले तो डीपीएसपी यहाँ से लिया गया है, राष्ट्रपति का निर्वाचन संबंधी प्रक्रिया, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा, उच्च सदन में साहित्य, कला, विज्ञान, समाज सेवा आदि के क्षेत्र में ख्याति प्राप्त व्यक्तियों का मनोनयन। फिर उसके बाद फ्रांस की बात करें तो गणतंत्र व्यवस्था यहाँ से ली गई है, स्वतंत्रता, समानता, बंधुता का सिद्धांत यहाँ से लिया गया है। कनाडा की बात करें तो सशक्त केंद्र के साथ संघीय व्यवस्था, शक्तियों का वितरण तथा अवशिष्ट शक्तियों का केंद्र में हस्तांतरण, राज्यों में राज्यपाल की केंद्र द्वारा नियुक्ति, उच्चतम न्यायालय का परामर्श, न्याय निर्णयन। ऑस्ट्रेलिया की बात करें समवर्ती सूची का प्रावधान यहाँ से लिया गया, संसद की वो दोनों सदनों की बैठक यहाँ संयुक्त बैठक जो है यहाँ पे ली गई है, यहाँ मतलब ऑस्ट्रेलिया से। जर्मनी की बात करें तो आपातकाल का जो आपातकाल के समय मूल अधिकारों का जो निलंबन होता है वो जर्मनी से लिया। दक्षिण अफ्रीका से संविधान संशोधन मुख्य रूप से देखने को मिलता है, राज्यसभा के जो सदस्य उसका निर्वाचन, और जापान से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया। तो ये सारी चीज़ आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी जो स्रोत है उसके बारे में। तो ये कंप्लीट यहाँ पे हमने ओवरव्यू देखें। अब बात कर लेते हैं अभ्यास प्रश्नों की। अभ्यास प्रश्न आपको किन किन चीज़ों से संबंधित देखने मिलेंगे? अभ्यास प्रश्न आप लोग देखने मिलेंगे, देखिए विगत वर्षों से संबंधित जो कि IAS PCS में पूछे गए हैं, और दूसरा आपको model answer, model question answer देखने मिलेंगे जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं आगे भविष्य में। तो सबसे पहला बात करें तो पहला क्वेश्चन आपको देखने मिलता है, निम्नलिखित उद्देश्यों में कौन सा एक भारत के संविधान की उद्देशिका में सन्निविष्ट नहीं है, ठीक है। तो देखिए उद्देशिका में क्या नहीं है, तो ये हम देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे पहले भी हमने ये क्वेश्चन देखे थे, तो देखिए विचार की स्वतंत्रता देखने को मिलती है, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और विश्वास की स्वतंत्रता, परंतु आर्थिक स्वतंत्रता हमको देखने को नहीं मिलती। तो राइट आंसर भी यही होगा। जब आपने पूरे संविधान की जो उद्देशिका वो पढ़े होंगे तो आपको ये सारी चीज़ समझ में आई होगी, आर्थिक स्वतंत्रता, ठीक है, ये नहीं है। फ्रांसीसी क्रांति के नारे स्वतंत्रता, समानता और जो खालिस्तान यहाँ देखें तो इसने पूरी दुनिया को प्रेरित किया था। फ्रांस की क्रांति से हमने तीन शब्द लिए थे, स्वतंत्रता, समानता और एक और लिए थे जिसको बोलते हैं बंधुता या फिर भाईचारा, ठीक है। तो ये ए नंबर का हमारा यहाँ पे राइट आंसर होगा।
निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और यहाँ पे जो सही आंसर है वो बताना है। तो भारत के संविधान में 20 भाग है, गलत है। 22 भाग है ओरिजिनली, और ए बी सी मिलाकर अगर देखें तो 25 है, तो ए वाला जो है हमारा गलत हो गया। भारत के संविधान में कुल 390 अनुच्छेद है, ये भी गलत है। तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद है मुख्य रूप से, परंतु संशोधन के साथ अगर देखें तो तीन सौ चार सौ पैंसठ देखने को मिलते हैं, परंतु ओरिजिनल आंसर आपका तीन सौ पंचानवे ही होगा। भारत के संविधान में नौवीं, दसवीं, बारहवीं अनुसूचियों को संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा जोड़ा गया है। तो यहाँ पे देखिए ग्यारहवीं भी जोड़ा गया है, परंतु यहाँ देखिए ये भी आंसर सही है, तो तीसरा नंबर का हमारा सही होगा, तो केवल तीन हमारे यहाँ पे सही होगा, सी नंबर का राइट आंसर। निम्नलिखित कथनों में से जो है एक सही है, तो यहाँ पे उसी को हमको देखना है। तो देखिए यहाँ पे वर्ष 1946 में प्रांतीय सभा द्वारा भारत की संविधान सभा चुनी गई थी, तो ये बिल्कुल सही है। फिर उसके बाद देखिए ये बाकी की चीज़ जो है हमारी पहला ऑप्शन सही है, तो ये भी गलत है, सी भी गलत है और डी भी गलत है, तो ए वाला हमारा सही है। बाकी चीज़ आप यहाँ देख सकते हैं। निम्न कथनों में से कौन सा एक सही है, तो सही नहीं है, मतलब एक गलत को यहाँ पर चुनना है। देखिए राष्ट्रगीत वंदे मातरम की रचना बंकिम चंद्र चटर्जी जो है मूल बंगला भाषा में की थी, तो यहाँ देख सकते देखिए ये गलत है। फिर उसके बाद शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग में एक चैत्र सामान्यतः बाईस मार्च को और अधिवर्ष में इक्कीस मार्च को पड़ता है, ये सही है। भारत के राष्ट्रीय ध्वज के प्रारूप को संविधान सभा द्वारा बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया गया, तो ये भी सही है। रविन्द्रनाथ ठाकुर द्वारा मूल बंगला में रचित राष्ट्रगान जनगण मन के हिंदी संस्करण को संविधान सभा ने भारत के राष्ट्रगान के रूप में 24 जनवरी 1950 को अपनाया, ये भी सही है। तो हमारा पहला ऑप्शन गलत है, ठीक है। देखिए बंकिम चंद्र चटर्जी ने संस्कृत में वंदे मातरम गीत लिखा था, ना कि बंगला में, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। फिर आपको देखिए जो है टेबल को मिलाना है, तो टेबल एक तरफ दी है भारतीय संविधान की जो जो स्रोत मतलब हमने जो लिए थे और उनका स्रोत जिस देश से वो अपनाए गए। तो देखिए राज्य के नीति निर्देशक तत्व कहाँ से लिए गए हैं, ये लिए गए हैं आयरलैंड से, ये आपको पता होगा। फिर मूल अधिकार आपको देखने को मिलेगा, मूल अधिकार लिए गए संयुक्त राज्य अमेरिका से। संघ राज्य संबंधों की समवर्ती सूची ऑस्ट्रेलिया से ली गई है, तो ये ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे दिए गए हैं। फिर भारत संघ का जो भारत का संघ है तथा संघ में अधिक शक्ति निहित है, तो एक बचा तो ये कनाडा, संघीय जो व्यवस्था वो कनाडा से ली गई है, तो यहाँ पे सी नंबर का हमारा राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है भारत के संविधान में उद्देशिका का विचार लिया गया था, तो उद्देशिका का विचार हम देख सकते हैं प्रस्तावना का विचार, तो प्रस्तावना का विचार कहाँ से लिया गया है, अमेरिका यूएसए से लिया गया है। भारतीय संसदीय प्रणाली ब्रिटिश संसदीय प्रणाली से इस बात से भिन्न है कि भारत में क्या है, मतलब ये ब्रिटिश से किस बात से भिन्न है, तो देखिए यहाँ देखिए वास्तविक और नाममात्र दोनों प्रकार की कार्यपालिका ये तो ब्रिटेन में भी है, तो ये होगा नहीं। सामूहिक उत्तरदायित्व की प्रणाली ये भी है, द्विसदनीय व्यवस्था वहाँ भी है। फिर न्यायिक पुनरावलोकन की प्रणाली, तो ये देखिए न्यायिक समीक्षा इसको बोला जाता है, तो ये व्यवस्था जो है भारत में अलग है, इसलिए ये जो है ब्रिटेन से भिन्न है। डी नंबर का राइट आंसर होगा।
लिखित संविधान का प्रारंभ किस देश से हुआ? तो लिखित संविधान का प्रारंभ हमने देखे था सबसे पहले अमेरिका से हुआ, ठीक है। उन्नीस सौ नवासी में इसको किया गया था, उन्नीस सौ सत्तासी में इसको अप्रूव किया गया था, उन्नीस सौ नवासी में, सॉरी अठारह सौ नवासी, ठीक है, अठारह सौ नवासी, अठारह सौ सत्तासी में उसको पारित किया गया था, ठीक है, फिलाडेल्फिया सम्मेलन के द्वारा। और अठारह सौ नवासी में इसको आ, मतलब अपना लिया गया था अमेरिका में सबसे पहले लिखित संविधान। वर्तमान में भारतीय जो संविधान है उसमें उसमें गणना की दृष्टि से कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां हैं? तो अनुच्छेद कितने हैं? अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे है, तो ये वाला हमको देखने को मिलता है, बारह अनुसूचियां है, तो ये बी नंबर का हमारा राइट आंसर होगा। भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? तो ये संविधान की आत्मा जो है आ, मतलब यहाँ देख सकते देखिए, जो मूल सारांश होता है वो उद्देशिका होता है, उद्देशिका ही भारतीय आत्मा, भारत मतलब संविधान की आत्मा हो। अच्छा, किस पर्सन के द्वारा ये बोला गया था, आपको कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताना है, ठीक है। निम्नलिखित विवादों में से किसमें सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को भारतीय संविधान की मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया है? तो ये मुख्य पर्सन है, उन्नीस सौ तिहत्तर का मामला था जिसको बोला जाता है केशवानंद भारती विवाद, ठीक है, किसके विरुद्ध था और इनकी अभी डेथ भी हो गई है, तो किसके विरुद्ध था ये आपको बताना कमेंट बॉक्स में, ठीक है, केशवानंद भारती विवाद। हाँ, भारत के संविधान के जो निर्माता थे उसका मत निम्नलिखित में से किसमें प्रतिबिंबित होता है? तो ये उद्देशिका में प्रतिबिंबित होता है, जो कि क्वेश्चन हम पहले भी पढ़ चुके हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारत के संविधान की उद्देशिका में नहीं है? तो देखिए, समाजवादी है, पंथ निरपेक्ष है और संप्रभुता संपन्न है, लोक कल्याण यहाँ देखने को नहीं मिलता, तो बी नंबर का हमारा राइट आंसर होगा। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से जो है किस स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है? तो अभी हमने देखे थे आर्थिक स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है, बाकी तीनों स्वतंत्रता आपको देखने को मिलेगी। निम्नलिखित में से किसने भारतीय संविधान की प्रस्तावना को हमारे संप्रभु प्रजातांत्रिक गणराज्य की जन्म कुंडली कहा है? तो ये पर्सन है के एम मुंशी। के एम मुंशी के द्वारा कहा गया हमारे संप्रभु प्रजातांत्रिक जो गण गणतंत्र है उसकी जन्म कुंडली है प्रस्तावना। भारत के संविधान के उद्देश्यों में से एक के एक रूप में मतलब एक के रूप में आर्थिक न्याय का किसमें उपबंध किया गया है? तो किसमें उपबंध किया गया है? ये किया गया है देखिए उद्देशिका और राज्य के नीति निर्देशक तत्व। राज्य के नीति निर्देशक तत्व और उद्देशिका यहाँ देखने को मिलती है, बी नंबर का हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद है संविधान की प्रस्तावना के बारे में कौन सा कथन सही है? तो यहाँ देख सकते देखिए, समाजवादी पंथ समाजवादी धर्मनिरपेक्ष शब्द 1950 में लागू संविधान के अंग नहीं थे। तो हम देख सकते हैं देखिए, समाजवादी आपको बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया, धर्मनिरपेक्ष ये भी आपको उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया, तो उन्नीस सौ पचास के ही अंग नहीं थे। तो यही हमारा राइट आंसर होगा, बाकी चीज़ जो है जो है यहाँ पे गलत होगी, ठीक है। तो सही आंसर कौन सा है? ए नंबर का।
निम्नलिखित में से किनसे जो है विनिर्धारित होता है कि भारत का संविधान परिसंघीय है। परिसंघीय है तो कैसे देखिए, संविधान लिखित और अनम्य है, ये नहीं होगा आंसर। न्यायपालिका स्वतंत्र है, ये भी गलत। अवशिष्ट शक्तियों का केंद्र में निहित होना, ये भी गलत। परंतु केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का वितरण, ये देखिए दोनों के बीच में शक्तियों का वितरण जो होता है वो दर्शाता है कि संविधान परिसंघीय है। ठीक है, भारत का संविधान परिसंघीय है। नेक्स्ट है, भारत शासन द्वारा राजकीय चिन्ह कब से अंगीकृत किया गया था? तो राजकीय चिन्ह हम देख सकते हैं 26 जनवरी 1950 को ही अंगीकृत किया गया था यहाँ पे राजकीय चिन्ह। उसके बाद है भारत के संविधान की जो प्रस्तावना है उसको संविधान का परिचय पत्र की संज्ञा किसने प्रदान की? तो ए एन पालकीवाला के द्वारा ये बोला गया कि जो भारत के संविधान की प्रस्तावना है वो परिचय पत्र है। सर्वोच्च न्यायालय ने किसे, किस मामले में कहा कि पंथ निरपेक्षता संविधान के मूल ढांचे का भाग है तथा धार्मिक सहिष्णुता व बंधुता इसके आधारभूत भाग है? तो ये कहा गया देखिए ए एस आर बोम्मई बनाम भारत संघ 1999 का जो मामला आया था उसमें ये कहा गया है। निम्नलिखित कथनों पर जो है विचार करना है और यहाँ देख सकते हैं हम देखिए सही कथन का चुनाव करना है तो बेरुबाड़ी संघ 1960 में प्रस्तावना को संशोधनीय माना गया तो ये गलत है। केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य मामला 1973 मामले में प्रस्तावना को संशोधनीय माना गया है तो ये सही है। तो यहाँ देखिए ओनली टू बी नंबर का राइट आंसर होगा। निम्न मतलब देखिए भारत संविधान के विषय में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो कौन सा कथन सही है? देखिए संसदीय संप्रभुता और वयस्क मताधिकार संविधान के मूल लक्षण है, बिल्कुल सही। संविधान नागरिक और आर्थिक अधिकारों की अन्योन्य आश्रिता को मान्यता है, को मान्यता देता है, तो ये भी सही है। सत्ता केंद्र और राज्य के बीच शक्तियों के विभाजन से संबद्ध संविधान संशोधन कठिन है, ये भी सही है। उसके बाद देखिए संविधान जनता के प्रत्येक के नियंत्रण के जनमत संग्रह, उपक्रम, प्रत्याहन जैसे तरीकों का प्रावधान करता है, ये गलत है। तो हमारे तीन बस सही है, एक दो तीन, यानी कि सी नंबर का राइट आंसर होगा। फिर आपको जोड़ी मिलाना है, तो देखिए एक तरफ स्रोत दी है, एक तरफ देश दी है। तो संसदीय प्रणाली की अगर बात करें तो संसदीय प्रणाली कहाँ से ली गई है? तो हमने देखे थे ब्रिटेन से ली गई है। उसके बाद संविधान संशोधन की प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका से ली गई है, ठीक है। इसके बाद हम देख सकते हैं मूल अधिकार आपको देखने मिलेगा संयुक्त राज्य अमेरिका से, और आपातकालीन संबंधी प्रावधान आपको देखने मिलेगा जर्मनी से। तो आप यहाँ देखें तो बी नंबर का राइट आंसर होगा, ठीक है। भारतीय संविधान की जो प्रमुख विशेषताओं है उसमें से एक सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार है। भारत के मूल अधिक मूल संविधान में 21 वर्ष की आयु वाले नागरिक को मत देने का अधिकार था, जिसे किस संविधान संशोधन द्वारा 21 वर्ष से हटा घटाकर 18 वर्ष कर दिया। ये क्वेश्चन मैंने पहले पूछा भी आपसे, तो आपको यहाँ आंसर मिल जाएगा। तो इसका राइट आंसर इकसठवां संविधान संशोधन है, जो कि अधिनियम उन्नीस सौ नवासी का था। तो इसमें जो है 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई वयस्क मताधिकार की आयु।
निम्नलिखित में से कौन सी विशेषताएं जो है हम देखें यहाँ पे तो भारतीय संविधान की संघीय विशेषताएं नहीं है। तो संघीय विशेषता कौन सी नहीं है? देखिए संविधान की सर्वोच्चता ये तो नहीं हो सकता, अखिल भारतीय सेवा ये है, ठीक है, I S P C S, I S वगैरह जो होते हैं, I S, I F S, I P S, तो ये जो होते हैं अखिल भारतीय सेवा कहलाती हैं। स्वतंत्र न्यायपालिका ये नहीं है, तो सर्वोच्चता भी नहीं है और स्वतंत्र न्यायपालिका, एकल नागरिकता तो ये बिल्कुल सही है, ठीक है। द्विसदनीय विधानसभा एवं संसद ये भी गलत है, और संगठित न्यायपालिका ये भी सही है, यानी कि राज्य की हो या फिर केंद्र की हो, सब एक दूसरे से जुड़ी हुई है। तो यहाँ देख सकते हैं, देखिए हम देखें दो चार छः, दो चार छः, तीन बस सही है, यानी कि सी नंबर का हमारा राइट आंसर है, तीन गलत है। हमारे संविधान की उद्देशिका जो है उसका सर्वाधिक महत्व और संविधान का कार्यान्वयन और निर्वचन, निर्वचन उद्देशिका में अभिव्यक्त महान और आज जो उच्च आदर्श है उसके प्रकाश में किया जाना चाहिए। न्यायमूर्ति सीकरी ने यह मत किस वाद में अभिव्यक्त किया था? तो ये जो वाद आया था वो देखिए यहाँ देख सकते हैं, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, यहाँ देखने को मिलता है उन्नीस सौ तिहत्तर का मामला, ठीक है। इनकी अभी डेथ भी हो चुकी है केशवानंद भारती की। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में वर्णित समाजवादी शब्द से क्या अभिप्राय है? तो यहाँ देखिए समाजवादी शब्द से क्या अभिप्राय है, तो यहाँ इसका राइट आंसर है केवल उत्पादन एवं वितरण के राष्ट्र निर्माण के लिए आवश्यक साधनों का राष्ट्रीयकरण करना और गरीब व अमीर के मध्य दूरी को कम करना, ये राइट आंसर है सी नंबर का। बयालीसवें संविधान संशोधन में उसको जोड़ा गया था। भारत में राजनीतिक व्यवस्था के मूल लक्षण है, तो यहाँ देख सकते हैं, देखिए मूल लक्षण है तो कौन कौन से हैं? यह एक लोकतांत्रिक गणराज्य है, बिल्कुल सही है। इसमें संसदनात्मक रूप में रूप की सरकार, ये भी बिल्कुल सही है। यह एकीकृत शक्ति का प्रावधान गलत, ये विकेंद्रीकृत भी मतलब केंद्र और राज्य को मिलजुल कर यहाँ चलते। सर्वोच्च सत्ता भारत की जनता में नहीं थी, ये भी सही है। तो तीसरा को छोड़कर तीनों सही है हमारे, यानी कि सी नंबर का राइट आंसर होगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और कौन सा कथन सही है। तो देखिए भारत की संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अपनाया था, बिल्कुल सही। राष्ट्रीय ध्वज के बीच जो चक्र है चौबीस तिलिया, ये भी बिल्कुल सही। राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई चौड़ाई दो तीन अनुपात दो है, ये भी बिल्कुल सही, मतलब इस प्रकार का है, तीन चौड़ाई है और दो उसकी ऊंचाई है अनुपात में। तो यहाँ हमारे तीनों आंसर सही, यानी कि डी नंबर का राइट आंसर होगा। भारत के संविधान की प्रस्तावना के महत्व के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार करना है और यहाँ पर कौन सा कथन सही है। तो शासन प्रणाली के लोकतंत्रात्मक स्वरूप को प्रकट करती है, बिल्कुल सही है। यहाँ देखिए शासन के लोकहित के लक्ष्य को प्रकट करती है, राजनीतिक और नैतिक दृष्टि से प्रस्तावना शासनकर्ताओं के दायित्व का बोध कराती है, ये भी बिल्कुल सही है। जटिल परिस्थितियों में प्रस्तावना संविधान के उद्देश्यों को इंगित करती है, ये भी बिल्कुल सही है, यानी कि उपरोक्त सभी यहाँ पे राइट आंसर होगा। भारत के संविधान की प्रस्तावना में वर्णित वाक्य हम भारत के लोक के संबंध में क्या असत्य है? क्या असत्य है यहाँ देखिए, पहले तो हमको सत्य देखना पड़ेगा। भारत का संविधान भारत की जनता की सहमति पर आधारित, बिल्कुल सही। संविधान निर्मात्री सभा के सदस्य भारत की जनता के प्रतिनिधि थे, ये गलत है। संविधान का निर्माण भारत की जनता द्वारा हुआ, ये भी बिल्कुल सही। भारत की, भारतीय गणतंत्र की प्रभुसत्ता जनता में नहीं थे, ये भी सही है। तो बी नंबर का छोड़ के हमारा जो है सभी सही, यानी कि बी नंबर का ही राइट आंसर होगा।
भारतीय संविधान की प्रस्तावना में समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता शब्द को किस संविधान संशोधन के द्वारा सम्मिलित किया गया है? तो ये हम देख सकते हैं बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर, तो उन्नीस सौ छिहत्तर हमारा ए नंबर का राइट आंसर होगा। संविधान में हमारे जो राष्ट्र है उसका उल्लेख किस किन किन नामों से किया गया है? तो देखिए भारत और इंडिया, मतलब हिंदी में ये भारत और इंग्लिश में इंडिया इसको बोला जाता है। बी नंबर का राइट आंसर है। नेक्स्ट है भारत की संप्रभुता के संबंध में जो है निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और यहाँ सत्य कथन का चुनाव करना है। तो भारत राष्ट्रमंडल का सदस्य बिल्कुल सही, राष्ट्रमंडल मंडल की सदस्यता के कारण भारत की संप्रभुता संप्रभुता कम हो जाती है, ये गलत है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। तो पहला नंबर का राइट आंसर यानी कि केवल एक। भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ है, भारत एक गणतंत्र, इसका अर्थ क्या है? तो यहाँ देखिए, हाँ, सभी मामलों में अंतिम अधिकार जनता के पास होता है, तो ये देख सकते देखिए ये गलत है। भारत में संसदीय शासन नहीं है, ये भी गलत है। भारत में वंशानुगत शासन नहीं है, ये सही है। मतलब गणतंत्र का मतलब जनता के द्वारा यहाँ पे गणतंत्र का निर्माण होता है, ना कि वंशानुगत। भारत राज्यों का संघ है, तो ये भी यहाँ पे गलत है। मतलब तीनों अर्थ यहाँ पे गलत है भारत गणतंत्र के, तीसरा बस सही है, सी नंबर का राइट आंसर होगा। भारतीय संविधान के विषय में एक कथन जो है, भारतीय संविधान अधिक कठोर तथा अधिक लचीले के मध्य एक संतुलन स्थापित करता है, ये कथन किसका था? तो ये केसी वियर का था। केसी वियर के द्वारा ये बोला गया था, यानी कठोर भी है और नरम भी है। निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय संविधान की प्रमुख विशेषता नहीं है? तो यहाँ देखिए, संसदनात्मक शासन प्रणाली, स्वतंत्र न्यायपालिका, संघात्मक सरकार, परंतु सी अध्यक्षनात्मक जो सरकार है जो कि अमेरिका में होती है वो यहाँ पे नहीं है। सी नंबर का राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक लक्षण जो है भारतीय परिसंघ और अमेरिका परिसंघ में समान रूप में पाया जाता है? तो समान रूप में कौन सा पाया जाता है? एकल नागरिकता नहीं, ये यहाँ पे बस है, अमेरिका में नहीं है। संविधान में तीन अनुसूचियाँ, ये भी नहीं। न्यायपालिका की द्वैतता, ये भी नहीं है। परंतु संविधान के निर्वाचन के लिए परिसंघीय सर्वोच्चता सर्वोच्च न्यायालय, ये बिल्कुल सही है। तो डी नंबर का हमारा राइट आंसर होगा। तो ये तो थे हमारे कंप्लीट यहाँ पे क्वेश्चन किससे संबंधित, उद्देशिका से संबंधित और साथ में विशेषताओं से संबंधित। ठीक है, ओवरव्यू हमने देखे, I hope सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होगी। फिर भी अगर कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में बताइए। और अगर आपको कुछ विशेष रूप से कुछ मटेरियल प्राप्त करना है, टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर सकते हैं, उसमें Discussion Group भी है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। जितने भी लेक्चर आते हैं उन सभी की PDF आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी। और यहाँ पे आपको नहीं मिलती है तो आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, Sarkar Study Waves Education, उसमें आपको सिक्वेंसली सारी चीज़ मिल जाएगी। इसके बाद का टॉपिक हम जो है नेक्स्ट क्लास में देखने वाले हैं।
यदि आप MPPSC और MP Police की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy लेकर आया आपके लिए फ्री टेस्ट सीरीज। ये फ्री टेस्ट सीरीज में आपको क्या मिलेगा, चैंपियनशिप टेस्ट सीरीज यहाँ पे चल रही है MPPSC प्रीलिम 2020 के लिए, और इसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं। विभिन्न तारीखों पे यहाँ पे ये टेस्ट सीरीज होगी और यहाँ पे टॉप थ्री रैंकर्स को मिलेगा एक मंथ का फ्री सब्सक्रिप्शन Unacademy की तरफ से। और साथ ही साथ यदि आप MP Police और MP SI की तैयारी कर रहे हैं तो सेम यही प्रोसेस होगी और टॉप थ्री रैंकर्स को यहाँ पे मिलेगा एक महीने का फ्री सब्सक्रिप्शन Unacademy की तरफ से। विभिन्न तारीखों में यहाँ पे ये टेस्ट सीरीज चलने वाली है। और साथ ही साथ यदि आप प्लस फीचर्स की तरफ जाते हैं Unacademy के प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूँ फ्री और प्लस प्लस वाले प्लान में क्या डिफरेंस है। यहाँ पे फ्री वाले फ्री वाले प्लान में यहाँ पे सिलेबस है वो लिमिटेड है, लिमिटेड प्रैक्टिस प्रैक्टिस टेस्ट यहाँ पे चलेंगे, लिमिटेड PDF नोट्स है और यहाँ पे डाउट क्लियरिंग सेशन यहाँ पे टॉप एजुकेटर्स के द्वारा वो यहाँ पे रहेंगे पूरे लिमिटेड। और यदि आप प्लस सब्सक्रिप्शन इसमें लेंगे तो यहाँ पे ये सारे हो जाएंगे अनलिमिटेड। कोर्स यहाँ पे चल रहा है Unacademy के। और यहाँ पे अचीवर्स बैच है हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए, MPPSC prelims 2020 sprint course through MCQ, और यहाँ पे 18 फरवरी से ये शुरू हो चुका है। फाउंडेशन बैच है इंग्लिश मीडियम के विद्यार्थियों के लिए और यहाँ पे 18 फरवरी से ये भी स्टार्ट हो चुका है। साथ ही साथ लक्ष्य MPPSC 2022 है, यहाँ पे foundation course for MPPSC prelims and mains दोनों के लिए है, हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए 19 फरवरी से ये स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे आपको मौका मिलेगा इंडिया के बेस्ट एजुकेटर से इंटरेक्ट करने का। और एक माह से ये जो अकाउंट स्लैब है 10% से 5% होने वाली है, तो एक माह से पहले आप अपना सब्सक्रिप्शन सुनिश्चित कर लें और सब्सक्रिप्शन लेते टाइम यहाँ पे SARKAR10 प्रोमो कोड जरूर डालें। SARKAR10 प्रोमो कोड डालने के बाद यहाँ पे 10% तक का आप डिस्काउंट यहाँ पे ले सकते हैं।
तो देर किस बात की, let's crack it.